हाल ही में चंद्रयान 3 ने 23 अगस 2023 की दिन एक बड़ा इतिहास रचा जहां उसने चंद्रमा की सतव पर शाम 6 बच कर 4 मिनिट पर सफलता पूर्वक लेंडिंग की इस दोरान चंद्रमा की दक्षिनी धुरूप पर इसने हिंदुस्तान का जंडा लहराया ऐसा पहली बार हुआ जब भारत ने ऐसा काम कर दिखाया है जो पहले कभी कोई देश न कर पाया हो फूरी दुनिया में इसरों की काम्यावी को सराहा जा रहा है लेकिन अब सवाल ये उड़ता है कि चंद्रयान 3 से अब तक क्या-क्या जानकारिया मिली है साथ ही इससे जुड़े ये सवाल भी पूछे जा रही है कि कब तक विक्रम लेंडर चंद्रमा की सतह पर एक्टिव रहने वाला है अगर आपके मन में भी कुछ ऐसे सवाल है तो आज आपके लिए हमारा ये वीडियो फायते मन्द होने वाला है आपको पता दे कि जैसे ही चंद्रयांत्री चंद्रमा की सतह पर उत्रा उसके कुछ समय बाद ही प्रज्या ने चंद्रमा की सतह पर अपनी चाप छोड़नी शुरू करती जिसकी कुछ तस्वीर है शोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल भी हो रही है वही इससे जुड़ी कुछ एक तस्वीर भी सामने आई है जिसमें साफ तोर पर देखा जा सकता है कि लेंडर के पैर की परच्छाई चांद की सतह पर नजर आ रही है और जिस सतह पर लें जानकारी भी मिल रही है अब आपके मन में एक सवाल और उठ रहा होगा कि प्रज्यान चंद्रमा के सता पर कब तक एक्टिव रहने वाला है तो आपको बता देख ये करीबन 14 दिनों तक लगतार चंद्रमा के ऊपर अपने पैरों की छाप छोड़ता रहेगा हालाके इस र तो द्वारा चंद्रमा से जिडिया नेक जानकारियों को देश की जंता तक पहुंचाया जाता है जान इन जानकारियों को लेंडर में लगे कई कैमरे के जरीए खता किया जा रहा है अब आपको जानकर हैरानी होगी कि जंत्यां 3 के अपार सफलता के बाद भारत सूर्य की दौर बढ़ेगा जिसका नाम आदित्य एलवन है जो 2 सितंबर 2023 के दिन लॉंच किया जाने वाला है